Welcome in Crick Science दोस्तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से एक फिल्डर अपने रीच को बढ़ा सकता है दोस्तो अक्सर हम देखते हैं कि जो खिलाड़ी नए होते हैं या बीगिनर्स होते हैं उनका रीच काफी कम होता है आज की इस वीडियो में हम यह डिसकस करेंगे कि किस तरह से आप अपने बाड़ी को अच्छे से और बहतर ढ़ंग से यूज़ करके अपने रीच को बढ़ा सकते हैं आएए सुरू करते हैं दोस्तो जनरली हम जब स्टांस में खड़े होते हैं तो हमारे दोनों टो आगे की और होती हैं जैसे ही बॉल आता है हम रेडी होते हैं लेकिन इस बात को हमें ध्यान रखना है कि हम ना केवल बॉल को देखें बलकि बॉल के लाइन को फॉलो भी करें सपोज यह आपका स्टांस है अब बॉल आपके राइट साइड तकरीबन देड़ दो फिट दूर आ रहा है तब आप क्या करेंगे बॉल को फॉलो करेंगे लेकिन फॉलो करने के साथ साथ आप इस बात का ध्यान रखें कि आपका राइट टो भी बॉल की और मूव हो लाइक डैट आप इस तरह मूव करें जिससे कि आपकी बॉली राइट साइड बॉल के तरफ जा पाएं अक्सर हम क्या करते हैं जैसे ही बॉल हमारे साथ बॉल हमारे राइट साइड या लेट साइड आती है हम बॉल को अपने सर से फॉलो करते हैं ना कि बॉडी से हम ball को ऐसे follow करते हैं और हमारा reaction लेट हो जाता है और हमारा यह pair जो है, right toe वो lock हो जाता है इसके विज़े से हमारा reach छोटा हो जाता है तो हमें क्या करना है? हमें सब से पहले इस बात का ध्यान डखना है हमें अपने head, अपने eyes और अपने body से ball को follow करना है जिससे कि हम बॉल की तरफ असानी से जा सके इसमें सबसे ज़्यादा important है आपके पैर का toe बॉल अगर आपके right side आ रहा है तो आपका right toe उस्वर होना चाहिए अगर बॉल आपके left side आ रहा है तो आपके left side toe होना चाहिए सब्सक्राइब कीजिए क्रिक साइन्स चैनल को और दबाई ये बेल ऐकॉन लेटिस्ट क्लिकेट स्किल्स सबसे पहले देखने के लिए और फिर अबल्ण संप्सक्राइब के लिए。